चलिए बच्चा नेक्स्ट हम लोग क्या देख लेते हैं? ट्रायंगल्स के बारे में, ठीक है? ट्रायंगल्स तो ध्यान दीजिए ट्रायंगल्स में पहले तो आपको सब चीज़ पता होगा कि बेस्ड ऑन एंगल हम लोग ट्रायंगल को acute triangle obtuse triangle right angled triangle इसमें डिवाइड करते हैं और बेस्ड ऑन साइड्स हम लोग इक्विलेटरल ट्रायंगल आइसोसेलेस ट्रायंगल और स्केलिन ट्रायंगल तो ये सबका एरिया हम कैसे निकालेंगे उसके ऊपर बात करेंगे, ठीक है? तो सपोज़ करिए सबसे पहला हम ले ले रहे हैं कि अगर हमको बेस्ड ऑन कि अगर हमको क्या चीज़ पता है तो अगर सपोज़ करिए हमको कहीं से भी ना क्या पता है परपेंडिकुलर और बेस पता है, ठीक है? परपेंडिकुलर एंड क्या पता है बच्चा आपको बेस पता है तो हम लोग कैसे एरिया निकालेंगे? सपोज़ करिए हम एक्यूट एक ट्रायंगल बना ले रहे हैं, ये मेरा हो गया एक्यूट ट्रायंगल फिर यहाँ पे राइट ट्रायंगल राइट ट्रायंगल में तो परपेंडिकुलर हमको पता ही है, ठीक है? और क्या हो जाएगा? एक ऑब्ट्यूज ट्रायंगल बना ले रहे हैं, सही है? ये तीनों हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा नाम दे देते हैं ए बी सी अच्छा अलग अलग नाम दे दिया जाए क्या? अलग अलग नाम दे देते हैं। ये P Q R D E F सही है? तो अब हमको इसका एरिया निकालना है, ठीक है? एरिया अगर निकालना बचा तो देखिए हमको क्या पता, हम ये मान के चल रहे हैं कि अच्छा यहाँ से हमको अगर सपोज़ करिए बेस हम ले रहे हैं ए बी को, ठीक है? तो इसका एरिया क्या हो जाएगा? एरिया क्या होगा? Half into base into height. कभी भी याद रखिएगा, अगर आपको परपेंडिकुलर दिख रहा है तो एरिया हमेशा ही हम क्या यूज़ करेंगे? Half into base into height. तो हाफ़ इंटू बेस बेस हम क्या ले लिए कि अच्छा सर हमको ए बी पता है, तो ए बी पता है तो ध्यान दीजिए कि अगर ए बी पता है तो हाइट किसको बोलेंगे? तो ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर कहाँ से, जो एक वर्टेक्स बचा हुआ है वहाँ से। तो अगर ए बी पे परपेंडिकुलर चाहिए कहाँ से, तो सी से, तो सी से परपेंडिकुलर चाहिए ए बी के ऊपर, ठीक है। तो सपोज करिए यहाँ पे एम ले लिए, तो half into A B into C M क्या होगा यहाँ पे, half into A B into C M क्या होगा बच्चे यहाँ पे, एक मिनट, एरिया, ठीक है ना, half into A B into C M क्या हो जाएगा, एरिया। यहाँ पर तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एरिया आप कैसे भी लिख सकते हैं, हाफ इंटू, आप बेस किसी को भी लीजिए, हाइट किसी को भी लीजिए, half into R P into P Q लिख करेंगे तो भी एरिया आएगा, या फिर half into P Q into आप क्या करेंगे, आर पी करेंगे, क्योंकि देखिए ये दोनों एक ही बात आएगा, ठीक है ना, बेस हाइट बेस हाइट, क्योंकि दोनों ही बेस ले सकते हैं, दोनों को ही हाइट बन सकता है। R P into P Q कीजिए या P Q into R Q कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। तो इसका एरिया तो आप डायरेक्टली समझ गए होंगे कैसे निकल रहा है, half into base into height करके। अच्छा अब बात आता है बच्चा किसका, कि अगर मेरे पास ऑब्ट्यूज ट्रायंगल है, ठीक है ना, अगर मेरे पास क्या है, ऑब्ट्यूज ट्रायंगल है, तो ये इसका एरिया कैसे निकलेगा, तो इसका एरिया कैसे निकलेगा, तो आप क्या करेंगे, फिर से वही काम करेंगे, एरिया क्या होगा, हाफ इंटू बेस, तो सपोज करिए हम डी को बेस ले लिए, तो हाफ इंटू डी ई, तो अब हाइट, हाइट निकालना मतलब परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कहाँ से, तो जहाँ पे ये दो ठो तो वर्टेक्स आ गया डी, इसमें डी बेस बन चुका है। जो थर्ड वर्टेक्स है, जो थर्ड वर्टेक्स है वहाँ से डी के ऊपर परपेंडिकुलर, तो क्या इस एफ पॉइंट से डी के ऊपर परपेंडिकुलर हम ड्रॉ कर पाएंगे? हाँ या ना? क्या हम एफ पॉइंट से डी के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। समझ में आ रहा है, क्योंकि वो 90 डिग्री बनेगा ही नहीं कभी, ऑब्ट्यूज ट्रायंगल है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि डी को एक्सटेंड करेंगे पीछे और एफ से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे, लेकिन एरिया में कोई फर्क नहीं आएगा। हाफ इंटू डी, सपोज करिए ये एन है तो इंटू एफ एन, यही आपका क्या हो जाएगा एरिया, यही क्या हो जाएगा बच्चा एरिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। Half into D into F N, अगर कन्फ्यूजन लग रहा है तो एक हम एग्जाम्पल जैसा दे दे रहे हैं। तो सपोज करिए इसके लिए एग्जाम्पल दे रहे हैं कि सपोज करिए कि आपके पास ये कुछ ऐसे है, ये दिया हुआ है फाइव यूनिट और बोल दिया कि यहाँ से ये है फोर यूनिट्स, ठीक है, मतलब कि क्या है फोर यूनिट, ये है फोर यूनिट, ठीक है, ये है फोर यूनिट्स। तो आपको एरिया निकालना है, ठीक है। तो सपोज करिए आप ये लिख दिए, अच्छा इसी पे कर ले रहे हैं ए बी सी, आपको area of triangle A B C, इसका एरिया निकालना है। ए बी सी का एरिया क्या हो जाएगा, ए बी सी का एरिया होगा half into A C into, अच्छा डी ले ले रहे हैं, into B D, half into A C into B D will be what the area, ठीक है ना, क्योंकि बी डी यहाँ पे परपेंडिकुलर है ए सी के ऊपर, ठीक है। हम बस पर हमको बस क्या चाहिए था, परपेंडिकुलर लेंथ चाहिए था, ठीक है। वो लेंथ यहाँ पर हो, यहाँ पर हो, ये, ये दोनों तो लेंथ एक ही है ना, ये लेंथ लें या ये लेंथ लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे हाफ इंटू, ये आंसर क्या जाएगा कि half into five into four, मतलब कि टेन यूनिट स्क्वायर, ठीक है, टेन यूनिट स्क्वायर या फिर स्क्वायर यूनिट्स, ये आपका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस टाइप में जब परपेंडिकुलर रहेगा तो half into base into height हम करेंगे, ठीक है, इसमें आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। एक और तरीका से हम बता दे रहे हैं, सपोज करिए कि आपको ऐसे दे दिया, इस बार आपको कैसे दे दिया बच्चा, डेटा कुछ ऐसे दे दिया है कि ये ट्रायंगल है और बोल दिया, सपोज करिए कि ये वाला परपेंडिकुलर लेंथ आपको दे दिया, सही है, ये वाला परपेंडिकुलर लेंथ दे दिया। सपोज करिए ये क्या हो गया, पी क्यू आर, ठीक है ना, तो इसको ले लिए एस। तो आपको क्या पता है कि यहाँ पे आपको परपेंडिकुलर लेंथ किसके ऊपर परपेंडिकुलर पता है, तो पी आर के ऊपर परपेंडिकुलर पता है, पी आर के ऊपर परपेंडिकुलर क्या है, क्यू एस है, पी आर के ऊपर परपेंडिकुलर क्या है, क्यू एस है। देयरफॉर एरिया को हम क्या लिख सकते हैं, एरिया हम इसी के ही हेल्प से निकाल पाएंगे और कोई तरीका नहीं है। तो हाफ इंटू बेस, बेस कितना है, पी आर को ले लेंगे बेस, क्यों, क्योंकि पी आर के ऊपर ही परपेंडिकुलर पता है, कहाँ से, जो इन दोनों के अलावा जो एक वर्टेक्स है वहां से, मतलब कहाँ से, क्यू से, तो क्यू से परपेंडिकुलर पता है पी आर के ऊपर, तो half into P R into Q S, half into P R into Q S, half into P R into Q S, ये हमको क्या मिल जाएगा, area of triangle P Q R.
ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है इस पूरे स्लाइड में, कोई भी दिक्कत होने से पूछ लीजिएगा, ठीक है ना। तो half into base into height हम कब कैसे यूज़ करेंगे, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा ना बच्चा, ठीक है। तो कहीं से भी हाइट पता हो हम उसको यूज़ कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट देखिए कि अगर सपोज करिए यहाँ पे बात हो रहा है, एक मिनट, यहाँ पे सपोज करिए बात हो रहा है कि हमको क्या निकालना है, एरिया ऑफ इक्विलैटरल ट्रायंगल। अब थोड़ा हम साइड्स के बेसिस पे आ जाते हैं, ठीक है। तो इक्विलैटरल ट्रायंगल है, इक्विलैटरल, दूसरा क्या है, आइसोसेलेस ट्रायंगल, थर्ड क्या है, स्केलिन ट्रायंगल, ठीक है। Isosceles, equilateral and scalene triangle. तो इक्विलैटरल तो आपको समझ में आ गया होगा, all sides equal, let it be A A A, A B C. Isosceles कैसा टाइप का ट्रायंगल हो गया बच्चा, तो अच्छा ये देखने में लग रहा है एक ही जैसा ही, इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं ना। इसमें क्या कर लेते हैं बच्चा, थोड़ा ऐसे बना लेते हैं। तो ये सपोज करिए ये इक्वल साइड से, ये मेरा अनइक्वल साइड है, ठीक है। तो इसको नाम देते हैं D E F, D E F. और ये सबसे बढ़िया ट्रायंगल है, कहीं ना इक्वल का झमेला है ना कुछ। तो यहाँ पे क्या है, अच्छा ए बी सी नहीं देते हैं, क्या नाम दे देते हैं, पी क्यू आर दे देते हैं, पी क्यू आर। यहाँ पे तीनों ही अलग अलग साइड्स है, ठीक है ना। तो उसके ये ए लेंथ का है, ये बी लेंथ का है, ये सी लेंथ का है, ठीक है। तो इस टाइप का हमको एरिया अब निकालना है, ठीक है। अच्छे से इसको लिख लीजिएगा, ये आगे काम भी आएगा। तो इक्विलैटरल ट्रायंगल को सबसे पहले देखते हैं, ठीक है। तो इक्विलैटरल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है बच्चा, एरिया होता है root three by four into A square, ठीक है, इतना यूनिट स्क्वायर, ठीक है। ये आपका होता है area root three by four into A square. अच्छा, इसका हाइट कितना होता है अगर आपसे पूछे या फिर आपको निकालना पड़े कि हाइट ऑफ इक्विलैटरल ट्रायंगल, ठीक है, हाइट ऑफ इक्विलैटरल ट्रायंगल वो कितना होता है, इसको हम निकाल रहे हैं। हाइट ऑफ इक्विलैटरल ट्रायंगल क्या होता है, तो root three by two into A इतना यूनिट, ठीक है, इतना यूनिट्स, ठीक है। तो हाइट और एरिया पता चल गया, कोई दिक्कत नहीं है। हाइट मतलब परपेंडिकुलर जो ड्रॉ किए हैं, ठीक है ना, हाइट और एरिया आपको पता चल गया। अच्छा, यहाँ पे perimeter कोई पूछ दे तो आपको अच्छे से दिख रहा है कि थ्री है, तीनों साइड को ऐड कर दिए, ठीक है, इतना यूनिट्स, तो ये आपका क्या हो गया, perimeter. अच्छा, अब आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल का देखिए बच्चा, हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आपको फॉर्मूला याद नहीं रखना है, ठीक है ना, फॉर्मूला याद नहीं रखना है, आप हम जो आगे तरीका बताएंगे उससे ही बनाइएगा। देखिए, तो इसमें हम बस लिख दे रहे हैं कि आप लोग बस नोट डाउन कर लीजिए कि इसका आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो इसका जो एरिया होता है, ठीक है, तो अगर इक्वल साइड्स को हम क्या लेके चल रहे हैं, ए और ए, और जो अनइक्वल साइड है उसको हम लेके चल रहे हैं बी तो इसका area क्या आता है बच्चा? area आता है वन बाई फोर बी और फिर within root four A square minus B square इतना क्या होता है? यूनिट स्क्वायर सही है? ये होता है area सही है बच्चा? अच्छा perimeter कितना होता है? तो A plus A plus B मतलब कि टू ए प्लस बी सही है? अच्छा यहाँ पे भी अगर आपको इन केस पूछ देगा कि इसका हाइट क्या होगा, ठीक है, हाइट क्या होगा, तो हाइट आपको क्या होना चाहिए कि B by two within root four A square minus B square ठीक है। और यहाँ पर सॉरी बच्चा, यहाँ पे आप क्या कर लीजिए, ये वन मतलब कि इसको आप चेंज कर लीजिए, ये वन होगा, ठीक है ना, बी नहीं, बी तो जब half into base into height करेंगे तब यहाँ बी आएगा, ठीक है। तो हाइट क्या हो जाएगा यहाँ पे, एक मिनट हम थोड़ा यूनिट के साथ, ये क्या हो गया इतना यूनिट्स, ये भी कितना हो गया इतना यूनिट्स, और ये यूनिट स्क्वायर यहाँ पर हम लिखे हुए हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो perimeter पता चल गया, हाइट क्या हो जाएगा हाफ ऑफ क्या within root four A square minus B square. अब देखिए यही हाइट रहता है ना, तो half into base into height कर देते हैं तो हमको area पता चल जाता है, ठीक है। तो half into base Pythagoras theorem use किया और कुछ नहीं यूज किया, हाइट क्या होगा, देखिए इसमें पाइथागोरस थ्योरम आप लगा दीजिए, देखिए हम यहाँ पे मार्क करके बता रहे हैं, इसमें आप पाइथागोरस थ्योरम लगा दीजिए तो हाइट, अगर ये हाइट है और ये क्या हो जाएगा B by two, B by two और ये हाफ पोर्शन भी बी बाई टू। तो इसमें अगर आप पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, देखिए जहाँ पे हम अभी होवर किए हुए हैं कि आ, ये जो है, ये जो है यहाँ पे 90 डिग्री है, तो A square plus B square by four, sorry A square is equal to क्या आएगा, H square plus B square by four, तो एच स्क्वायर का वैल्यू क्या आएगा, A square minus B square by four, सही है। और वही बस आप एलसीएम लेंगे, आ, उसके बाद से आप इसको रूट ओवर चढ़ा देंगे तो आपको डायरेक्टली एच का वैल्यू मिल जाएगा। पाइथागोरस थ्योरम में सिंपल, इसमें बहुत बुद्धि नहीं लगाना है, आप लोग इजीली डिराइव कर सकते हैं। तो perimeter, हाइट, area, लेकिन हम बोलेंगे कि अभी फॉर द टाइम बीइंग मेरे ख्याल से अच्छा ये रहेगा कि आप लोग इसको लर्न नहीं करें। अगर लर्न है तो बहुत बढ़िया है, कई बार हेल्प भी हो जाता है ईजी डेटा रहने से, ठीक है। और नहीं तो आप सिंपल पाइथागोरस थ्योरम से हाइट निकालिए, area आप निकाल सकते हैं, या फिर उससे भी अच्छा तरीका है स्केलिन ट्रायंगल में जो हम बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो दो चीज़ का डिस्कशन किया है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का area, height and perimeter, ध्यान दीजिए इक्विलेटरल ट्रायंगल का area, height and perimeter, ये area, हाइट, perimeter, और यहाँ पर आइसोसेलेस का area, perimeter और हाइट, ये तीनों चीज़ हम डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करने जा रहे हैं स्केलिन ट्रायंगल के बारे में, ठीक है बच्चा। तो सपोज करिए यहाँ पे मेरे पास एक स्केलिन ट्रायंगल है, ध्यान दीजिए अच्छे से, तो हम जैसे बोले कि अगर स्केलिन ट्रायंगल है तो उसके ये ए बी सी मेरे पास स्केलिन ट्रायंगल है, इसका लेंथ ए है, इसका लेंथ बी है, इसका लेंथ सी है, ठीक है ना। लेंथ, ठीक है ना, ये लेंथ सी है, ये लेंथ इतना ए यूनिट्स है, ये बी यूनिट्स इसका लेंथ है। तो ये पे यहाँ पर हम डायरेक्टली फॉर्मूला बता रहे हैं, तो perimeter क्या होगा, A plus B plus C, ठीक है, इतना यूनिट्स। अच्छा, यहाँ पे सेमी perimeter क्या होगा, सेमी perimeter मतलब हाफ ऑफ perimeter, ठीक है, A plus B plus C by two. Semi perimeter इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि फॉर्मूला में डायरेक्टली यूज करेंगे। तो बच्चा इसको हम सॉल्व करते हैं हीरोन्स फॉर्मूला के हेल्प से, ठीक है, हीरोन्स फॉर्मूला के हेल्प से। हीरोन्स फॉर्मूला क्या है बच्चा, हीरोन्स फॉर्मूला क्या है कि अगर आपको कोई भी ऐसा ट्रायंगल है जिसमें आप तीनों साइड का लेंथ आपको पता है, ठीक है, ए बी सी, अगर आपको तीनों साइड का लेंथ पता है तो उसका area आप निकाल सकते हैं यूजिंग हीरोन्स फॉर्मूला, ठीक है, यूजिंग हीरोन्स फॉर्मूला हम area निकाल सकते हैं। तो हीरोन्स फॉर्मूला क्या बोलता है, हीरोन्स फॉर्मूला क्या है, Vicky within root S into S minus A into S minus B into S minus C. यही क्या होता है, area, area of triangle क्या होता है, दिस इतना यूनिट स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या होता है, area ऑफ ट्रायंगल, ध्यान रहेगा ना, याद रहेगा। एस क्या है यहाँ पे, सेमी perimeter, एस क्या है, ये है सेमी perimeter, यही मेरा एस है। मतलब इन तीनों को ऐड करके बाई टू कर दीजिए, एस का वैल्यू निकलेगा, ए का वैल्यू पता है, बी का वैल्यू पता है, सी का वैल्यू पता है, इसको आप सॉल्व करेंगे तो जो आएगा वही क्या आएगा, area ऑफ ट्रायंगल आएगा। तो ये क्या है, ये यूनिवर्सल है, आप इसको इक्विलेटरल में यूज़ करिए या फिर स्केलिन में यूज़ करिए या फिर आइसोसेलिस में यूज़ करिए, तीनों के लिए ही ये क्या है, ट्रू है, ठीक है ना, तीनों के लिए ही ये ट्रू है। तो आप ये को अगर ये फॉर्मूला याद रहेगा तो बहुत बढ़िया बात है, बहुत अच्छी ईजिली आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। आ, मतलब सॉल्व क्या कर सकते हैं, मतलब आप area निकाल सकते हैं किसी भी टाइप के ट्रायंगल का, अगर आपको साइड्स लेंथ, साइड का लेंथ पता है तो, ठीक है। चलिए, तो मेरे ख्याल से आप ये समझ गए हैं। तो किसी भी टाइप का ट्रायंगल आएगा, अगर 90 डिग्री दिख रहा है बच्चा तो आपको कुछ नहीं सोचना, half into base into height directly, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इक्विलेटरल है तो root three by four into A square, isosceles है, अगर फॉर्मूला याद रखना है तब के लिए बोल रहे हैं, क्या हो जाएगा, one by four B within root four A square minus B square, ठीक है। और फिर थर्ड क्या आ जाएगा, स्केलिन ट्रायंगल, उसके लिए हम आपको हीरोन्स फॉर्मूला बताएं, उसका फॉर्मूला क्या होता है, within root S into S minus A into S minus B into S minus C, where S is semi perimeter and A B C are the length of the sides of the triangle. I think कोई प्रॉब्लम नहीं है ना बच्चा, आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। अच्छा, इसका अगर सपोज करिए कि हमको आपको एक, एक मिनट रुक जाइए बच्चा, ठीक है, एक एग्जाम्पल दिखा देते हैं, एक एग्जाम्पल दिखा देते हैं आप लोगों को। सपोज करिए कि आपको तीन साइड्स हम बोल दिए, तो सपोज़ करिए हम बोल दिए ट्वेल्व, सिक्सटीन और ट्वेंटी, ठीक है, सेंटीमीटर लिख दीजिएगा, twelve centimetre, sixteen centimetre, twenty centimetre, ठीक है। तो ये आपको क्या पता है कि साइड लेंथ ऑफ ट्रायंगल्स। अगर आपसे पूछ दिया कि हम आपको बोल रहे हैं कि बच्चा हीरोन्स फार्मूला यूज़ करके, ठीक है, हीरोन्स फार्मूला, ओहो क्या बोल रहे हैं, हीरोन्स फार्मूला यूज़ करके आप इसका area बताइए, ठीक है। तो आप क्या बोलेंगे, सर हीरोन्स फार्मूला में तो हमको एस का वैल्यू लगता है, तो पहले perimeter क्या होगा, तो twelve plus sixteen plus twenty, सही है। तो ये कितना आ जाएगा, twenty eight plus forty eight आ जाएगा सेंटीमीटर। अच्छा सेमी perimeter क्या होगा, perimeter बाई टू, मतलब कि फोर्टी एट बाई टू, मतलब कि ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, सही है जी। कितना आ गया, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। अब बताइए कि area क्या होगा, area क्या होता है, within root S into S minus A into S minus B into S minus C. चलिए तो विद इन रूट एस की जगह क्या पुट करेंगे, twenty four into twenty four minus A, A B C आप किसी को भी ले लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि तीनों को ही तो लेना है। तो पहला एक बार माइनस सिक्सटीन करते हैं, ठीक है, फिर आ, फिर क्या होगा, एस माइनस मतलब ट्वेंटी फोर माइनस एक बार ट्वेंटी करते हैं, ठीक है, ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेंटी करते हैं, फिर एक बार क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर माइनस क्या करेंगे बच्चा, ट्वेल्व कर लेंगे, ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेल्व कर लेंगे। तो अब देखिए, अब आपको ना एक चीज़ बस बोल दे रहे हैं कि थोड़ा टाइम आपका सेव होगा, कि आपको कभी भी इसको मल्टीप्लाई नहीं कर देना है, ठीक है। देखिए ये कितना आएगा, ट्वेल्व इंटू ये एट, ये कितना आएगा, फोर्ट सॉरी फोर, ये क्या आ जाएगा बच्चा, फोर इंटू फोर इंटू ये क्या आ जाएगा, ट्वेल्व। अब आपको मल्टीप्लाई नहीं करना, आपको सोचना है कि इसको रूट से हमको बाहर निकालना है, तो रूट से बाहर निकालने का तरीका सोचते हैं। तो ट्वेंटी फोर है तो इसको लिख सकते हैं एट इंटू थ्री, ठीक है, ट्वेंटी फोर के लिख दिए एट इंटू थ्री, एट की जगह एट ही रहने दिए, फोर तो बाहर निकल ही जाता है, इसको क्या लिख दिए, फोर इंटू थ्री। अब देखिए इससे क्या फ़ायदा हुआ कि हमको एट का पेयर मिल गया तो एट बाहर आ जाएगा, ठीक है। फिर देखिए हमको क्या मिल गया, थ्री का पेयर मिल गया तो थ्री बाहर आ जाएगा, और फिर हमको देखिए फोर का भी पेयर मिल गया, फोर का भी पेयर मिल गया तो फोर बाहर आ जाएगा। तो ये कितना होगा, twelve into eight ninety six centimetre square, ये आपका area हो जाएगा। तो इस ट्रायंगल का area यूजिंग हीरोन्स फार्मूला, ठीक है। तो आपको perimeter सबसे पहले निकाल लेना है, फिर सेमी perimeter निकाल लेना है, उसके बाद से आपको डायरेक्टली पुट कर देना है, ठीक है। पुट करने के बाद आप पेयर कर करके आप बाहर निकाल लीजिए, आपको डायरेक्टली area मिल जाएगा। कितना गया, नाइन्टी सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर।
ठीक है ना बच्चा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चंस करना है, बस ये हम एक बार, अगर आप पहला बार देख रहे हैं इस फॉर्मूला को तो अब इसके लिए हम बस बता दिए कि अच्छा स्केलिन ट्रायंगल में हम कैसे हीरोन्स फॉर्मूला को यूज़ करके area निकालते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्या करते हैं बच्चा, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ट्रायंगल्स भी हम लोग देख चुके हैं। आ, अब जो नेक्स्ट है, तो ट्रायंगल में कोई भी ट्रायंगल आए आप उसका area अच्छे से निकालिएगा, ठीक है। अब जो बचा तो हम लोग सारा टाइप का क्वाड्रिलेटरल का area देख चुके हैं और उसके बाद से ट्रायंगल्स का भी area देख चुके हैं। अब क्या बचता है हमारे पास, आ, जो टू डी शेप में सर्कल्स, सर्कल्स का कुछ हम लोग area देखते हैं जल्दी से, ठीक है ना। एक मिनट, हाँ देखिए हमको सर्कल का area निकालना है। देखिए सर्कल का area सबको पता है, आपको भी पता है, लेकिन फिर भी हम लिख रहे हैं। क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. Area क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। क्या होता है area, पाई आर स्क्वायर. तो इसका मतलब मेरे पास एक सर्कल है, ठीक है, ये मेरे पास सर्कल है। एक मिनट, थोड़ा साइड कर ले रहे हैं। हम्म हाँ, तो अगर मेरे पास ये सर्कल है हैविंग रेडियस आर, एक सर्कल है हैविंग रेडियस आर, तो हमको क्या करना था, इसका area, area क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. पाई का वैल्यू यहाँ पे क्या है, पाई है, अप्रॉक्स वैल्यू है ये, ठीक है ना, ट्वेंटी टू बाई सेवन ये अप्रॉक्स वैल्यू है, ठीक है। ट्वेंटी टू बाई सेवन ये आपका एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है पाई का, ठीक है। पाई का वैल्यू है twenty two by seven. Radius यहाँ पे आपको पता है कि ये क्या है, रेडियस, ठीक है। ये आपको क्या पता है कि ये हो गया रेडियस, ओके। अच्छा, अब ध्यान दीजिए कि यहाँ पर area तो निकल गया, perimeter यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हम perimeter नहीं बोलते हैं, perimeter के लिए क्या नाम लेते हैं, सरकमफरेंस का, सरकमफरेंस का, ठीक है ना। तो सरकमफरेंस क्या होगा आप खुद से बता दीजिए। तो सर ये जो है ना, जहाँ जो हम कर्व लाइन कर रहे हैं, तो ये जो कर्व्ड है, जो रेड वाला पोर्शन है उसको आपको ट्रैवल करना है। मतलब कोई अगर एक इंसान यहाँ पे है और यहाँ से वो चलना स्टार्ट किया, गया, ऐसे घूमा और यहाँ पे आ गया, तो ये जितना लेंथ कवर किया वह इसका सरकमफरेंस है। तो सरकमफरेंस का वैल्यू क्या होता है, टू पाई आर, इतना यूनिट्स, ठीक है, ये यूनिट होगा, ठीक है ना, यूनिट्स। तो टू पाई आर क्या हो गया, सरकमफरेंस, ठीक है। तो area और सरकमफरेंस आपको पता चल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ठीक है ना बच्चा? एरिया और सर्कमफ्रेंस आपको पता चल गया, ठीक है। आर यहाँ पर क्या है? रेडियस है। अच्छा, यहाँ पे डायामीटर क्या है आपको पता है? डायमीटर क्या होगा? टू आर के बराबर, ठीक है। मतलब ये पूरा डायामीटर, एक ऐसा लाइन जो सर्कल को दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पे टच करता है और पास कहाँ से करता है? सेंटर से, वही क्या आता है? डायामीटर, ठीक है। It is the longest chord. अच्छा, ये सब पे अभी नहीं जाते हैं, नहीं तो फिर इस पे भी हम बोल सकते हैं बहुत कुछ। तो अभी सिंपली आपको रेडियस पता है तो रेडियस का डबल डायामीटर, ठीक है। perimeter क्या है, सरकमफ्रेंस क्या है, टू पाई आर, एरिया क्या है, पाई आर स्क्वायर, सही है। तो ये है सर्कल को लेकर के बात। अच्छा सर, ये तो बहुत आसान चीज़ है, आगे वाला बात बताइए। तो आगे का बात ये है, एक मिनट, नेक्स्ट, एक मिनट, हम्म, तो नेक्स्ट क्या देख रहे हैं हम लोग? सर्कल देख लिए अच्छे से। अच्छा, अब एक हेडिंग दे दिए बच्चा, कंसेंट्रिक सर्कल, कंसेंट्रिक सर्कल्स, ठीक है। तो कंसेंट्रिक सर्कल्स हम किसको बोल रहे हैं? मतलब circles having same centre, circles having same centre are what? Concentric circles, ठीक है। ये सर्कल का भी यही सेंटर है और इस बड़े वाले सर्कल का भी यही सेंटर, इस बड़े वाले सर्कल का भी यही सेंटर है, इसीलिए तो ये एक छोटा सर्कल, ये बड़ा सर्कल, दोनों सर्कल का सेम सेंटर है। आप क्या बोलेंगे सिंपली कि सर्कल हैविंग सेम सेंटर, ठीक है, circles having same centre are called concentric circles, concentric, wait concentric, सही है बच्चा, ठीक है। ऐसा एक दो ही नहीं, बहुत सारा हो सकता है। जैसे सपोज करिए ये ले लिए, फिर ये ले लिए, ये ले लिए, इनफाइनाइट सर्कल्स हो सकता है जिसका एक ही सेंटर होगा। बढ़ाते जाइए थोड़ा थोड़ा रेडियस, ठीक है। तो अगर सबका सेंटर यही है तो हम क्या बोलेंगे कि दिस ऑल सर्कल्स, ये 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 सारा ही क्या है, कंसेंट्रिक है। ये क्या है, कंसेंट्रिक सर्कल्स हैं। कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं है ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम लोग क्या क्या चीज़ देखें, सर्कल, उसका डायमीटर क्या है, सरकमफ्रेंस क्या है, एरिया क्या है, कंसेंट्रिक सर्कल को देखें, ठीक है। अब देखिए कंसेंट्रिक सर्कल से ही एक बात देखते हैं, वो क्या है कि सर अगर हम यहाँ पे ऐसे एक सर्कल बनाए हुआ है, ठीक है, सपोज करिए ये सर्कल, फिर थोड़ा रेडियस बढ़ा करके ये सर्कल, फिर थोड़ा रेडियस बढ़ा करके ये सर्कल, इतना मैं ही बता दे क्या? अच्छा लो भाई एक और ड्रॉ हो जाए तो बढ़िया है, शायद हो गया, थोड़ा गड़बड़ है लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। तो इसको एक बार हम फिर से ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं यहाँ से।
ठीक है, तो मान लीजिए ये कितना है, एक दो तीन चार, यहाँ पे कितना है बच्चा, अलग अलग कलर से हम कर रहे हैं। तो ये इसका रेडियस आर वन है, इसका रेडियस कितना है, इसका रेडियस कितना है, आर टू है, फिर इसका रेडियस कितना है, आर थ्री है, और इसका रेडियस कितना है, आर फोर है। सही है, R one, R two, R three, R four. तो अब ध्यान दीजिए बच्चा कि अगर हम आपसे पूछें कि इसका area कितना होगा, सपोज करिए हम आपसे पूछ रहे हैं कि इसका area कितना होगा, दिख रहा है जो हम कर रहे हैं, मतलब जो जिसको हम शेड कर रहे हैं सिर्फ ये पाथ का, ठीक है ना, ये अलग अलग पाथ्स है, इसका area आपको बताना है, ठीक है, ये वाला area आपको बताना है, ठीक है। तो इसका area क्या होगा, ठीक है, समझ में आ गया ना हम क्या बात बोल रहे हैं बच्चा। इसका area ये वाला जो अभी शेड किए हुए हैं, इसका area क्या होगा, ठीक है। तो आप क्या बोलेंगे सर इसका area अगर हमको निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे, ठीक है। मेरे ख्याल से थोड़ा सा इसको गंदा हो गया, एक मिनट रुक जाओ बच्चा, R one R two R three R four, ठीक है। देखिए यहाँ पे हम इस ऐसे ही बोल दे रहे हैं आपको कि सपोज करिए कि अगर हमको area किसका निकालना है, अगर हम सपोज करिए इसका area हमको निकालना है, हम ऐसे ही शेड कर दे रहे हैं, समझ में आ जाएगा आप लोग को कि अगर हमको इसका area निकालना है तो इसका area क्या होगा। फिर इसी तरीके से अगर हम आपसे पूछ दें कि इसका area कितना होगा, इसका area कितना होगा, ग्रीन वाले पोर्शन का सिर्फ area कितना होगा, सिर्फ ग्रीन वाले पोर्शन का हम बोल रहे हैं, ठीक है। आप लोग आंसर मन में कैलकुलेट कर लीजिए, सर के साथ शेयर कीजिए कि सर ये होना चाहिए area, सर ये होना चाहिए area, जो आपको जो लगता है वो आप बताइए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद से एक और बात कर लेते हैं कि सर इसका area कितना होगा, किसका, तो इसका area कितना होगा, इसका area कितना हो जाएगा, ठीक है। ये छोटा वाला दिख रहा है ना जो रेड से हम मार्क कर रहे हैं, आप R one R two R three R four याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, तो चलिए, तो सबसे पहला हम बात करते हैं कि रेड वाले पोर्शन का area कितना होगा। तो रेड वाले पोर्शन का area कितना होगा, तो देखिए रेड वाले पोर्शन का area आपको कैसे मिलेगा, रेड वाले पोर्शन का area मतलब कि इस पोर्शन का area, इस वाले पोर्शन का area आपको कैसे मिलेगा, जब आप क्या कर देंगे, देखिए ध्यान दीजिए, हम यहाँ पे बना रहे हैं, ये है और ये है। तो अगर इस ये वाला रेडियस आपको कितना पता है और ये वाला रेडियस कितना पता है, पहले इसको लिख लेते हैं। तो इसका रेडियस हमको पता है, आ, रेड वाले का निकालना है ना, तो इसको हमको पता है आर टू और इसका है आर वन, ये है आर टू और इसका है आर वन. तो हम क्या बोलेंगे कि सर रेड वाले पोर्शन का area किस कैसे आएगा, रेड वाले पोर्शन का area क्या हो जाएगा, area हो जाएगा pi r sorry small r होगा ना, कौन सा आर होगा, कौन सा आर होगा बच्चे यहाँ पे, पाई क्या होगा are to square, ठीक है, pi r two square minus pi r one square. क्यों कि सर हम बड़े वाले सर्कल में से अगर इस छोटे वाले सर्कल को हटा दे तो हमको क्या मिलेगा, सिर्फ पाथ का एरिया मिलेगा, ठीक है ना। अगर हम बड़े वाले सर्कल में से छोटे वाले सर्कल को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको क्या मिलेगा, सिर्फ जो रिंग बन रहा है उसका एरिया मिलेगा। तो area of the red ring, area of the red ring क्या होगा, pi r two square minus pi r one square, ठीक है, ठीक है बच्चा। R one R two R three R four था, यहाँ पे भी हम थोड़ा लिख दे रहे हैं कि आपको, ओहो थ्री नहीं टू, यहाँ पे are to था, ये आर वन are to, ये आर थ्री था और ये आर फोर था, सबसे बाहर वाला ये वाला आर फोर था, ठीक है, ये आर फोर था। अच्छा सर इसी तरीके से आप जल्दी से बता दीजिए कि ग्रीन वाले का एरिया कितना होगा, लास्ट वाला जो सर्कल है उसका एरिया कितना होगा, तो किस किस सर्कल से किसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो जस्ट उसके अंदर वाले से उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो पाई यहाँ पे क्या होगा आर फोर स्क्वायर, ठीक है ना, पाई से R four, pi r pi into r four square क्या देगा, इस पूरा बड़ा सर्कल का एरिया। इसमें से हमको किसको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, आर थ्री वाले, आर थ्री वाले को, तो minus pi r three square हम कर देंगे तो हमको एरिया ऑफ क्या मिल जाएगा, ग्रीन, ठीक है, एरिया ऑफ क्या मिल जाएगा, ग्रीन। सिमिलरली हमको एरिया ब्लू का कितना मिलेगा, तो pi r three square minus pi r two square, ठीक है। तो ये हो गया ब्लू वाले का एरिया, ये हो गया ग्रीन वाले का एरिया, और ये किसका एरिया हो गया, ये रेड वाले का, ये रेड वाले का एरिया। अच्छा यहाँ पे लिखा हुआ है रेड वाले का एरिया, सही है ना बच्चा। तो रेड ब्लू ग्रीन आपको अच्छे से एरिया पता चल गया। नेक्स्ट देखिए, मेरे ख्याल से समझ गया बच्चा आप लोग ना बच्चा, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा इसमें ही अब देखिए बच्चा थोड़ा जल्दी से बात कर लेते हैं क्या, कि अगर हम क्या ले लिए हैं सेमी सर्कल, क्या ले लिए हैं सेमी सर्कल, तो इसका मतलब क्या हुआ हाफ ऑफ अ सर्कल। तो इसमें आपको कुछ चीज़ों में आपको दिक्कत नहीं होगा, जैसे कि एरिया, तो इसका एरिया कितना होगा, रेडियस है, ये रेडियस है, तो यहाँ पे एरिया कितना होगा, तो आप एरिया क्या बोलेंगे सर, इसका एरिया होगा पाई आर स्क्वायर टोटल का होता है बाई टू कर देंगे तो pi r square by two, ठीक है ना, हाफ पाई आर स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, इतना यूनिट स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा area of what, semi circle. Sir इसका सरकमफरेंस कितना होगा या perimeter, ठीक है ना, perimeter इसका कितना होगा, इसका perimeter कितना होगा, ठीक है, perimeter कितना होगा? तो बाउंड्री लेंथ, आप क्या बोलेंगे सर बाउंड्री लेंथ मतलब ये पूरा फिर ये पूरा, तो आपको क्या पता है कि सर इसके लिए तो हमको पता है, इसके लिए तो हमको पता है कि ये अगर पूरा रहता तो टू पाई आर होता, तो पूरा काम हाफ कर देंगे, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा कि two pi R by two पूरा का हाफ कर दिए तो क्या मिल गया हमको, देखिए जो हम ये मार्क कर रहे हैं ये वाला पोर्शन मिल गया। तो क्या पूरा perimeter मिल चुका है? नहीं, अभी हमको ये ब्लैक वाला मतलब ये दोनों तो भी तो ऐड करना है ना, क्योंकि बाउंड्री तो ये है फिर ये भी है, तो प्लस टू आर मतलब ये क्या हो जाएगा कि pi r plus two r, मतलब कितना हो जाएगा, आर कॉमन ले लेंगे पाई प्लस टू, इतना यूनिट्स, सॉरी बच्चा, ठीक है ना। तो pi r plus two r will give us the perimeter of semi circle, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हम्म, ओके। अब देखिए नेक्स्ट क्या, क्वार्टर सर्कल मतलब कि one fourth of a circle, one fourth of a circle, ठीक है। तो one fourth of a circle मतलब कितना होता है, ये क्या हो गया क्वार्टर सर्कल। क्वार्टर सर्कल मतलब क्या हुआ, one fourth of a circle, ठीक है। तो one fourth of a circle मतलब वन फोर्थ मतलब क्या हो गया कि पूरे का वन फोर्थ पार्ट, अगर चार पार्ट है तो उसमें से एक पार्ट, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया कि क्वार्टर सर्कल, ठीक है, वन क्वार्टर। चलिए तो इसका अगेन area कितना हो जाएगा, area क्या हो जाएगा बच्चा कि पूरे का area हमको पता है कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, और ये क्या है वन फोर्थ है, वन फोर्थ ऑफ टोटल है, ठीक है। तो इसका area कितना हो जाएगा, इसका area कितना हो जाएगा, तो pi r square by four, simply कुछ और नहीं लिखना है, pi r square by four इतना यूनिट्स। अब देखिए perimeter में ना आप लोग गलती नहीं करिएगा, जैसे पिछले वाले केस में भी हम सिर्फ सरकमफ्रेंस को हाफ नहीं किए हैं, इसके लिए हम करेंगे। देखिए जहाँ पे हम ब्लैक मार्क कर रहे हैं, जो ब्लैक मार्क कर रहे हैं इसका लेंथ कितना होगा, देखिए जो कर्व वाला पोर्शन है इसका लेंथ सिर्फ कितना होगा, जिस पे ब्लैक स्पाइक्स हम बनाए हुए हैं उसका लेंथ क्या होगा, तो टू पाई आर का ये फोर पार्ट है, फोर्थ पार्ट है, ठीक है ना। मतलब इस पूरे को अगर हम चार पार्ट में डिवाइड कर दें, वन टू थ्री फोर, तो इसका ये एक ही पार्ट है, मतलब ये वन पार्ट है out of four parts, one part out of four parts, ठीक है, किसका, टोटल का। तो one by four of two pi r plus क्या इसके साथ और क्या आएगा, ऐड होगा इसमें, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर तो हम लोग क्योंकि बाउंड्री लेंथ होता है तो बाउंड्री लेंगे तो ये आएगा और ये भी आएगा, मतलब ये भी आएगा और ये भी आएगा, तो ये क्या है आर, ये भी क्या है आर, तो प्लस आर प्लस आर, मतलब कि pi r by two plus two r, ये आपका क्या हो जाएगा perimeter, इतना यूनिट्स, अच्छा इतना यूनिट्स स्क्वायर होगा, ठीक है।
कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको क्वार्टर सर्कल में ये पूरा शेप नहीं दिख रहा है, आपको क्वार्टर सर्कल बस इतना ही दिख रहा है, ये होता है क्वार्टर सर्कल। तो अगर हम इसका पूछें कि इसका एरिया, तो आपको समझ में आ गया। perimeter जब पूछेंगे तो ये लेंथ जो क्या है, ये है, ठीक है, और उसके साथ साथ ये और ये भी, तो ये दोनों क्या है, ये है, ये रेडियस था, ये रेडियस था, और ये क्या था, पाई आर बाई टू था, सही है ना बच्चा, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपको क्या पता चल गया कि एक क्वार्टर सर्कल का एरिया और perimeter, ठीक है। तो क्वार्टर सर्कल का एरिया perimeter, सेमी सर्कल का एरिया perimeter, और इसी तरीके से फुल सर्कल का एरिया और perimeter. और ये अगर रिंग बन रहा है तो रिंग का एरिया हम कैसे निकालेंगे। तो मेरे ख्याल से आपको ये थ्योरी समझ में आ गया है, ठीक है ना बच्चा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए बच्चा, इसमें क्वेश्चन तो इन्फाइनाइट बन सकता है, कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, रिंग का एरिया पूछे, कुछ भी अलग अलग केस दे, ठीक है, तो आपको वहाँ पे सॉल्व करने आना चाहिए। कुछ भी शेप बना के दे सकता है। सपोज करिए ऐसे दिया, ठीक है, और बोल दिया ये ऐसे, ठीक है। अगर सपोज करिए बोला कि इसमें ये हम खुद से फ्रेम कर रहे हैं, लेकिन ये कुछ भी पॉसिबिलिटी हो सकता है, कुछ भी हम लिख रहे हैं कि अगर बोल दे कि एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या होगा, अगर ये है आर वन, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक है आर वन, और यहाँ से लेकर के यहाँ तक है are to, ठीक है। तो इस एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या होगा, तो आप क्या बोलेंगे, एरिया क्या बनाना है सर, इसका एरिया तो हमको डायरेक्टली पता है, वो क्या है, pi r square by two. कौन सा R, R two, pi r two square by two, area of semi circle. तो ये वाला पोर्शन मेरा कंप्लीट हो गया, ये वाला पोर्शन मेरा कंप्लीट हो चुका है। अच्छा, इस केस में एरिया क्या आएगा, तो आप सोचिए अच्छे से कि सर ये वाला शेप हमको कुछ ऐसा दिख रहा है, मतलब कुछ ऐसा दिख रहा है, ऐसा और ऐसा, ठीक है, ये कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। अच्छा, ये कुछ ऐसा दिख रहा है, तो हमको बस इसका एरिया चाहिए, तो इसका एरिया कैसे निकालेंगे, अब सोचिए कैसे निकलेगा। तो सर अगर हम इस पूरे सेमी सर्कल में से क्या कर दें, एक इस सेमी सर्कल को हटा दें तो क्या बचेगा, सिर्फ क्या बचेगा, ये एरिया बचेगा। तो सेमी सर्कल के एरिया को सब्ट्रैक्ट करना आपको पता चल गया। तो प्लस पाई, बड़ा वाला सेमी सर्कल, तो pi r two square by two minus pi r one square by two, ठीक है। तो इस सेमी बड़े वाले सेमी सर्कल में से छोटे वाले सेमी सर्कल को हम सब्ट्रैक्ट कर दिए, ठीक है ना। तो ये क्या है, एरिया ऑफ बड़ा वाला semi circle minus area of छोटा वाला सेमी सर्कल, बड़ा वाला semi circle minus area of छोटा सेमी सर्कल, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Pi r two square by two minus pi r one square by two, ये क्या area of semi circle, semi circle का एरिया।
ठीक है ना? सर्कल का area minus two by two, ठीक है ना? बाई टू करेंगे तो क्या हो जाएगा? वो सेमी सर्कल का एरिया मिल जाएगा। उसमें से जो अंदर वाला सेमी सर्कल है इसको हम हटा दिए, इसको हटा देंगे तो मेरे पास सिर्फ वो पाथ बचेगा। तो ये आप कुछ भी क्वेश्चन पूछे, कहीं पे भी कुछ भी मैनिपुलेशन करें, कुछ भी बात करें, हम लोग क्वेश्चंस अलग से देखेंगे, ठीक है ना? क्वेश्चंस बहुत सारा करने वाले हैं जिससे आपका आइडिया क्लियर हो जाए। चलिए, तो ये कुछ थ्योरी है जो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है बच्चा। और भी जो चीज़ है हम लोग समय के साथ उसको भी पढ़ते चले जाएंगे, ठीक है। चलिए, thank you very much for the time being.